तो वो होगा Shyam Metalics And Energy Limited. आप देखिए हाल ही की लिस्टिंग है, 24 जून को इसकी लिस्टिंग हुई थी। इंटीग्रेटेड मेटल प्रोड्यूसर है। आप जो लॉन्ग स्टील प्रोडक्ट्स की बात करते हैं वो ये कंपनी बनाती है, जिसमें पैलेट्स पैलेट्स आते हैं, साथ ही जो स्पॉन्ज आयरन है वो कंपनी प्रोड्यूस करती हुई दिखती है। और ये मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि इसके जो चौथी तिमाही के नंबर्स हैं वो गुरुवार को आएंगे, यानी कि 8 जुलाई को। और मैं ये देख रहा था कि इसका सबसे क्लोजेस्ट कॉम्पिटिटर क्या कौन सा है, तो वो निकला गोदावरी पावर एंड इस्पात लिमिटेड। इसका भी जो करीब 97% रेवेन्यू है वो सिमिलर लाइन ऑफ प्रोडक्ट्स से आता है और दमदार आंकड़े प्रोड्यूस किए थे गोदावरी पावर एंड इस्पात लिमिटेड में। इनफैक्ट यहां पर अगर आप देखें तो जो ये लॉन्ग स्टील प्रोडक्ट्स बनाती है उसकी तो बेहतरीन मांग से इनकी आय में उछाल होगा ही, पर ऑपरेशनली भी कंपनी काफी ज्यादा आउट परफॉर्मेंस करती हुई नजर आ सकती है। इनकी क्लाइंट सूची में पॉस्को, जिंदल स्टेनलेस जैसे जो कंपनियां हैं वो शामिल हैं और साथ ही तिमाही आधार पर भी नंबर्स बेहतर रहेंगे। अब नंबर्स पर नजर डालते हैं। आप देखिए आय करीब करीब आप देखिए 1080 करोड़, ये इसका बेस फिगर था, उसके मुकाबले सोलह सौ बावन करोड़ कंपनी रिपोर्ट कर सकती है। तो यानी कि लगभग लगभग 600 करोड़ की बढ़त आपको इनकी आय में आती हुई नजर आएगी और परसेंटेज वाइज देखेंगे तो तिरपन परसेंट की बढ़त रहेगी। पर ऑपरेशनली यहां पर आपको सबसे बड़ा फोकस रखना है, कंपनी को यहां पर सबसे ज्यादा फायदा हो सकता है, जहां पर कामकाजी मुनाफा कंपनी का एक सौ चौरानवे करोड़ से बढ़कर 612 करोड़ और उसका इंपैक्ट इनकी मार्जिन पर, मार्जिन स्ट्रेट अवे पिछले साल के मुकाबले दोगुनी होती हुई, इनफैक्ट उससे भी ज्यादा 18 परसेंट से बढ़कर सैंतीस परसेंट की मार्जिन कंपनी दर्ज कर सकती है। और साथ ही कंपनी के मुनाफा 78 करोड़ से बढ़कर 417 करोड़, ये हमारा बेस्ट अनुमान है, क्योंकि जिस तरह से अभी हाल ही में लिस्टिंग हुई है, जिस तरह की प्राइसिंग है 380 385 के लेवल्स पर कंपनी ट्रेड करती हुई नजर आ रही है और इसी लेवल पे कंपनी की लिस्टिंग हुई थी, तो वो जो गेन्स हैं नंबर्स के बेसिस पर वो अब तक नहीं आए हैं। और जिस तरह से गोदावरी पावर के नंबर्स आए थे उसको ध्यान में रखकर मैंने ये नंबर्स आपके सामने पुट फॉरवर्ड किए हैं और बेहतरीन साइड पर दोनों ही सालाना आधार पर और तिमाही आधार पर नंबर्स आएंगे।